दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel excellent power में आपका हार्दिक स्वागत है। यह वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास रहने वाली है जो मराठा साम्राज्य छत्रपति शिवाजी के बारे में जानना चाहते हैं। इस वीडियो में हमने प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस यानी कि ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे कि एसएससी, रेलवे या फिर अदर स्टेट लेवल के जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जिनमें कि इंडिया लेवल की जीके आती है, उन सभी का इसमें समावेश किया गया है और इस वीडियो में हमने gk quiz लगाई गई हैं। यदि दोस्तों आपने भी शिवाजी या फिर आप मराठा साम्राज्य की थ्योरी पढ़ चुके हो तो आप इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ पर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इनको करने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और अब तक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यानी कि एग्जाम्स में क्या-क्या पूछा गया है यहाँ पर मैंने सबका समावेश किया हुआ है। तो देखिए दोस्तों, question number first, question number एक में आपसे पूछा गया है कि नाना फडणवीस का मूल नाम क्या था। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। ऑप्शन नंबर ए यानी कि Mahadevi Scindia, option number B यानी कि Tukoji Holkar, option number C Narayan Rao, option number D Balaji Janardan Bhanu. तो दोस्तों बताइए इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। यह एसएससी सीजीएल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी यानी कि बालाजी जनार्दन भानु। आगे देखिए दोस्तों, हम क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी का गुरु कौन था। तो बताइए दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए यानी कि नामदेव, ऑप्शन नंबर बी यानी कि Ramdas, option number C Eknath, option number D यानी कि तुकाराम। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी यानी कि रामदास इनके गुरुजी थे। तो दोस्तों आगे क्वेश्चन करने से पहले हम आपको थोड़ा शिवाजी के बारे में बता देते हैं। शिवाजी का जन्म सन 1627 ईस्वी में पूना के निकट शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। उनके पिता का नाम शाहजी भोंसले और माता का नाम जीजाबाई था। शिवाजी के व्यक्तित्व पर सर्वाधिक प्रभाव उनकी माता जीजाबाई तथा संरक्षक एवं शिक्षक दादा कोंडदेव का पड़ा। उनके गुरु का नाम समर्थ रामदास था। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे पूछा गया है कि उस मराठा राजा का नाम बताइए जो औरंगजेब से बहादुरी से लड़ा था। तो दोस्तों बताइए ऑप्शन नंबर ए यानी कि Shahaji Bhonsle, option number B Bajirao second, option number C यानी कि शिवाजी, ऑप्शन नंबर डी साहू। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है।
तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी यानी कि शिवाजी। शिवाजी जो थे वो औरंगजेब के साथ बहुत बहादुरी से लड़े थे। शिवाजी औरंगजेब से बहादुरी से लड़े थे। सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में औरंगजेब ने कछवाहा राजा जयसिंह को शिवाजी के विरुद्ध भेजा था, जिसने शिवाजी को पराजित कर पुरंदर की संधि, जो कि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी, करने के लिए बाध्य किया। हाँ, आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में आपसे पूछा गया है कि छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने निम्नलिखित में से किसको भेजा था। तो दोस्तों बताइए इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में आपसे पूछा गया है कि Jaswant Singh, option number B में मान सिंह, ऑप्शन नंबर सी में भगवान दास, ऑप्शन नंबर डी में जय सिंह। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी यानी कि जय सिंह। छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने राजा जयसिंह को भेजा था, जो कि दोनों के मध्य पुरंदर की संधि ग्यारह जून सोलह सौ पैंसठ को हुई थी। आगे देखिए दोस्तों, हम क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जर्नल को भेजा गया था। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर ए यानी कि Abul Fazal, option number B यानी कि Afzal Khan, option number C यानी कि Malik Kafur, option number D यानी कि शाइस्ता खां। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी यानी कि शाइस्ता खां। सोलह सौ साठ ईस्वी में औरंगजेब ने अपने मामा शाइस्ता खां को दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया और शिवाजी को ख़त्म करने का आदेश दिया। इसके उसने शिवाजी के विरुद्ध पूना, चाकन और कल्याण सहित कुछ स्थानों और किलों को जीतने में सफलता पाई, परंतु सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में शिवाजी ने रात्रि के समय पूना में शाइस्ता खां के निवास स्थान पर आक्रमण कर दिया। इस संघर्ष में शाइस्ता खान का अंगूठा कट गया और उसका पुत्र फतेह खान मार डाला गया। आगे देखिए दोस्तों, अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि आप आपसे शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा था। ऑप्शन नंबर ए एक, दो, तीन, चार। बताइए दोस्तों कितनी बार इसने सूरत को लूटा था। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहने वाला है केवल दो बार, यानी कि दो बार इन्होंने सूरत को लूटा था। तो ये कब कब लूटा था, यानी कि छत्रपति शिवाजी ने सन सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ अस्सी ने सूरत को दो बार लूटा था। प्रथम बार फरवरी सन सोलह सौ चौंसठ में और दूसरी बार अक्टूबर सोलह सौ सत्तर में, यानी कि सोलह सौ चौंसठ और सोलह सौ सत्तर दो बार शिवाजी महाराज ने सूरत सूरत को लूटा था। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात में आपसे पूछा गया है कि सत्रह सौ में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठों ने मुगलों के विरुद्ध युद्ध और उनकी वीर पत्नी के नेतृत्व में जारी रखा था, यानी कि उस वीर पत्नी का नाम क्या था। तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि Tarabai, option number B Lakshmibai, option number C यानी कि रमाबाई, ऑप्शन नंबर डी जीजाबाई, यानी कि उस वीर पत्नी का नाम क्या था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए यानी कि ताराबाई इसका राइट आंसर है।
तो देखिए दोस्तों, हम थोड़ा ताराबाई के बारे में जानकारी कर लेते हैं। राजा राम की मृत्यु के बाद उनकी विधवा पत्नी ताराबाई ने अपने चार वर्षीय पुत्र को शिवाजी द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठाया और मुगलों से स्वतंत्रता हेतु संघर्ष जारी रखा था। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था। ऑप्शन नंबर ए यानी कि सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी यानी कि सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोलह सौ अस्सी ईस्वी, ऑप्शन नंबर डी यानी कि सोलह सौ सत्तर ईस्वी। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी यानी कि सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में इनका राज्याभिषेक हुआ था। शिवाजी का राज्याभिषेक काशी के प्रसिद्ध विद्वान गंगा भट्ट अथवा इन्हीं का ही नाम है दोस्तों विश्वेश्वर भट्ट द्वारा 6 जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी को रायगढ़ में हुआ था। 18 जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी को इनकी माता जीजाबाई का निधन हो गया। अतः तांत्रिक विधि से दूसरा राज्याभिषेक निश्चलपुरी गोसाई द्वारा 24 सितंबर सोलह सौ चौहत्तर को संपन्न कराया गया था। आगे देखिए दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी के राज्य की राजधानी कहाँ थी। तो बताइए दोस्तों ऑप्शन ए यानी कि पुणे, ऑप्शन नंबर बी यानी कि कारवार, ऑप्शन नंबर सी यानी कि पुरंदर, ऑप्शन नंबर डी यानी कि रायगढ़। यानी बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि रायगढ़ इनके राज्य की राजधानी थी। शिवाजी के राज्य की राजधानी रायगढ़ थी। शिवाजी द्वारा सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपना राज्याभिषेक भी यहीं पर करवाया गया था। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोलह सौ इकतीस, ऑप्शन नंबर डी सोलह सौ सत्तर। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को इनका जन्म शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। देखिए दोस्तों आगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे पूछा गया है कि नाना साहब के नाम से कौन प्रसिद्ध था। ऑप्शन नंबर ए बाजीराव प्रथम, option number B Balaji Bajirao, option number C Balaji Vishwanath, option number D Madhavrao. तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी यानी कि बालाजी बाजीराव। नाना साहब के नाम से बालाजी बाजीराव प्रसिद्ध थे। यह बाजीराव प्रथम के पुत्र थे। इनका शासनकाल 1740 से 1761 के मध्य था।
आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में आपसे पूछा गया है कि पेशवाओं का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन था। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर ए यानी कि Parshuram Trimbak, option number B Ramchandra Pant, option number C Balaji Bajirao, option number D यानी कि बालाजी विश्वनाथ। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि बालाजी विश्वनाथ, जो कि पेशवाओं के संस्थापक थे। मराठा राज्य में पेशवा व्यवस्था बालाजी विश्वनाथ के साथ ही शुरू हुई थी। इस प्रकार बालाजी विश्वनाथ को ही पेशवा व्यवस्था का संस्थापक माना जाता है। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे पूछा गया है कि पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई थी यानी कि सत्रह सौ इकसठ में, उस समय दिल्ली का शासक कौन था। तो दोस्तों बताइए option number A Alam Shah second, option number B Alamgir second, option number C यानी कि मोहम्मद शाह, ऑप्शन नंबर डी यानी कि जादार शाह। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए यानी कि आलम शाह सेकंड, जो कि दिल्ली के उस समय शासक थे। सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली व मराठों के बीच लड़ी गई थी। इस समय दिल्ली का शासक मुगल बादशाह आलम शाह सेकंड था, जो कि इस इस युद्ध में मराठों की हार हुई थी। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपसे पूछा गया है कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सी संधि द्वारा समाप्त हुआ था। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर ए यानी कि सूरत, ऑप्शन नंबर बी यानी कि भसीन, ऑप्शन नंबर सी यानी कि सालवाई, ऑप्शन नंबर डी यानी कि पुरंदर। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि सालवाई। सालवाई की संधि द्वारा यह प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त हुआ था। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो कि सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बयासी के मध्य यह चला था। इसका कारण मराठों के आपसी झगड़े व अंग्रेजों की महत्वाकांक्षाएं थी। सत्रह सौ बयासी ईस्वी में सालवाई की संधि जो कि अंग्रेजों तथा महादजी सिंधिया के बीच हुई थी द्वारा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त हो गया तथा एक दूसरे के विजित क्षेत्र वापस कर दिए गए तथा अगले बीस वर्षों तक शांति बनी रही। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई थी? Option number A Raghunath Rao, option number B Narayan Rao, option number C Madhav Rao second, option number D यानी कि बाजीराव सेकंड। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी यानी कि बाजीराव सेकंड।
तेरह जून अठारह सौ सत्रह को पूना संधि के तहत पेशवा को मराठा संघ की प्रधानता छोड़ देनी पड़ी।
देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? Option number A Ramdas, option number B Shahaji Bhonsle, option number C Jijabai, option number D Dadaji Kondadev. तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दादाजी कोंडदेव इनके राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक थे। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी औरंगजेब के दरबार में कब उपस्थित हुए थे? ऑप्शन नंबर ए यानी कि सोलह सौ पैंसठ, ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ साठ, ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोलह सौ पचपन, ऑप्शन नंबर डी सोलह सौ सत्तर। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहने, रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी यानी कि सोलह सौ साठ। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी ने सोलह सौ सत्तर में किस किले को जीतकर उसका नाम सिंहगढ़ रखा था? ऑप्शन ए यानी कि Purandar, B Raigad, C Kondana, D Ramgarh. तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी कोंडाना, यानी कि कोंडाना के दुर्ग को जीतकर इसका नाम सिंहगढ़ रख दिया गया था। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी से पहले गुरिल्ला या छापामार युद्ध पद्धति थी, उसका उपयोग किसने किया था? यानी कि शिवाजी से पहले भी इसका उपयोग कौन कर चुका था? तो देखिए दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर इसमें ए में बताया गया है आपको महाराणा प्रताप, बी में मलिक अंबर, सी में शेर शाह सूरी और डी में यहाँ में इन नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है मलिक अंबर, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी थी? तो बताइए दोस्तों option number A Aurangzeb, option number B Jai Singh, option number C Man Singh, option number D यानी कि अफजल खान। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए यानी कि औरंगजेब इसका राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आपसे पूछा गया है कि मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? बताइए दोस्तों option number A Rajaram, option number B यानी कि Balaji Bajirao, option number C Balaji Vishwanath, option number D Bajirao. तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी यानी कि बालाजी विश्वनाथ। आगे क्वेश्चन नंबर बाईस में आपसे पूछा गया है कि अंतिम महान पेशवा किसे कहा जाता है? तो बताइए दोस्तों option number A Madhavrao, option number B Narayan Rao, option number C Raghunath Rao, option number D none of these यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है?
तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि माधवराव इसका राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में आपसे बताया गया है कि महाराजा जयसिंह ने, बीजापुर के शासक ने, सी में बताया है अहमदनगर के शासक ने, डी में बताया है औरंगजेब ने। यानी कि बताइए दोस्तों, इसको राजा की उपाधि किसने दी थी? तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि औरंगजेब। औरंगजेब ने ही इनको राजा की उपाधि दी थी।